हेलो दोस्तो, निड ड्रिम्स में आपका स्वागत है, आज मैं आपको एक छोटा सा बो बनाना सिखाऊंगी, इसके लिए हमें क्रोशे और उनकी जरूत पड़ीगी, सबसे पहले हम इसमें मैजिक रिंग बनाएंगे और चार की चेन बनाएंगे, तीन और एक, चार, उसके ब दो का एक, और दो का एक करते हुए ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे, इस तरह हम चार ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे, यह हमारा लाज्ट ट्रिपल क्रोशे है, अब हम चार की चेन बनाएंगे, चार, और इसको सिंगल क्रोशे से, मैजिक रिंग से जोड देंगे, ठीक है, पाँच, छे, साथ और एक आठ अब हमें तीन चेन स्किप करके चौथी चेन में डबल क्रोशे बनाना है फिर हाफ डबल क्रोशे बनाना है और दो सिंगल क्रोशे बनाना है इस तरह अब इसको भी हम सिंगल क्रोशे से मैजिक रिंग से जोड़ देंगे यही चीज़ हमको एक बार फिर बनानी है फिर हमें आठ की चेन बनानी है विच चार चौथी चेन में हमको डबल क्रोशे बनाना है फिर हमें हाफ डबल क्रोशे बनाना है और दो सिंगल क्रोशे बनाना है और फिर सिंगल क्रोशे से मैजिक रिंग में इसको जोड़ देना है इसके बाद फिर हमें चार की चेन बनानी है और जो उधर की साइड हमने वो बनाया था पत्ती जैसी उसको हमें इधर भी दुबारा बनाना है तो हम इसमें फिर वोई चार ट्रिपल क्रोशे बनाएंगे यह हमारा दूसरा ट्रिपल क्रोशे है यह हमारा तीसरा एक ट्रिपल क्रोशे और बनेगा उसके बाद हमारा चार की चेन बनेगी एक दो तीन और एक चार और इसको हम single crochet से magic ring में attach कर देंगे इसे और फिर इसको हम धागे को पीछे से खीच के tight कर देंगे इन धागों को पीछे से बान के हम इसको cut कर देंगे यह जो बो होता है यह बहुत ही सुन्दर लगता है इसको multi color का बनाओ बच्चों की dress में उनके hair clips में उनके hair band में इसको आप glue गन से चिपता सकते हो यह देखने में बहुत ही सुन्दर लगता है जैसे बच्चे की dress है उसी हिसाब से आप इसको बना सकते हैं आसा करते हूँ आपको मेरा यह अच्छा लगा होगा बनाया हुआ और यदि पसंद आया होगा तो प्लीज मुझे like करें, share करें और subscribe करें और यदि आप basic history सीखना चाते हैं तो प्लीज मुझे message करें यह देखें बहुत सुन्दर लग रहा है करें। Thank you.